हेलो प्रेम आज हम बनाएंगे मार्बल के और इसके लिए हमें सामगरी चाहिए पांच घंडे 130 ग्रैम मैदा 125 ग्रैम डाक चॉकलेट 125 ग्रैम वाइट चॉकलेट 125 ग्रैम पाउडर शुगर 120 ग्रैम बटर रूम तेंपरेचर पर 1 टी स्पून बेकिंग पाउडर पिंच ऑफ सॉल्ट और हाफ टी स्पून वैनिला एसेंज सबसे पहले हम मैदे में बेकिंग पाउडर और सॉल्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे एक बड़े से पाउल में हम अपने अंडे फोल लेंगे अंडों में हम शुगर एड करेंगे और इसे अच्छी तरह से बीट करेंगे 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 मैं इसे तब तक बीट करें जब तक इसका कलर काफी क्रिमिश हो जाएगा जैसे ये वाइट के बहुत करीब है और इसके थिकनेस इतनी ही होने ही चाहिए जैसे आप देख सकते हैं इसमें हम आप बटर एड़ करेंगे इसमें बटर अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें हमारा जो मैदा है उसे एड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा सा एड़ करना है कर दोड़ करेंगे बटर एड़ करेंगे जब हैं हमारा बैटर अच्छी तरह से प्यार है इसमें वैनिला एस्टेंट दालेंगे हाफ टीजपून के करीब यूज करना है जादा नहीं है करना और इस अच्छी तरह से मिस्स करेंगे इस बैटर को हम दो पोर्शन में डिवाइट करेंगे इसके बाद हम अपनी वाइट चोकलेट और डाक चोकलेट दोनों को मेल्ट कर लेंगे हमारे दोनों बैटर में हम एक में डाक चोकलेट और एक में मिल्क चोकलेट को मिक्स करेंगे इसमें हमारे चोकलेट अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है अब हम डाक चोकलेट को मिक्स करेंगे हमारे बाक चुकी है अब हमारे अब बाक चुकी है तरह बाक चेंगे हमाई डास चॉकलेट तरह से मिक्स हो चुकी है हम इसे मोल्ड में शिट करेंगे हमने अपने टीन को ग्रीज करके मैदे से डस्टिंग कर लिया है हम केक के मोल्ड में सबसे पहले वाइट चॉकलेट वादा बैटर एड़ करेंगे इसे आधा ही डालना है पुरा नहीं यूज़ करना और इस तरह से पैन को टेक्टर के लेवलिंग करेंगे ताकि यह पुरे बॉटम में स्प्रेड हो जाए अब हम इसमें जाग चॉकलेट वाला बैटर यूज़ करेंगे इसे भी आधा ही यूज़ करना है और इस अच्छी तरह से स्प्रेड कर ले जो हमारा दूसरा वाइट चॉकलेट वाला बैटर बचा है इसे दुगारा यूज़ करेंगे और इससे डाक चॉकलेट वाली को पुरी तरह से कवर करने की कोशिश करेंगे और यह पूरा बैटर भी यूज़ करना है अगर पुरी तरह से कवर नहीं होता तो कोई बार नहीं हम ऐसे भी मार्बल केक बना रहे हैं अगर इसके वेव जाएंगे तो डिजाइन और अच्छी लगेगी तो पूरा बैटर इसमार करेंगे दाफ चॉकलेट वाला पूरा बैटर इसमार करेंगे हमने डार्क चोकलेट और वाइट चोकलेट की लेयर से यार कर लियो और इस सरह से नाइप लेके हम इसमें वेवस बनाएंगी और हम इसे माइक्रोविम में बेक करने रखेंगे बनाएंगी डीगरी पर 35-40 मिनिट तर इसे बेक करना है हमारी केक तयार हो गई है इसे पकने के लिए हमें 50 मिनिट लगे और जिसे अब देख सकते हैं हमारी केक काफी स्पॉंजी है लेकिन अभी ये घरम है हम इसे रूम टेंप्रेचर तक थंडा होने रखेंगे अब हमारी केक पूरी तरह से खंडी हो गई है अब हम इसे कट करके स्रॉब करेंगे जिसे अब देख से थे हैं हमारी केक कितनी मॉइस्ट और कितनी सॉप्ट है और इसमें माबल की इफेक भी बहुत बढ़ी आई है झाल